हेलो फ्रेंड्स, वेलकाम तो सजेस्टिव एड़ोकसेन, सजेस्टिव एड़ोकसेन एर सकल के सागोत जनाई अचके आमी कलास 11 एर पोयम ब्रादार हुट ब्रादार हुट थेके 5 माक्से ब्राट कोस्टिन गुलोर सजेसेन नीश ची एकनामी याई वीटियो ते पास्टि कोस्टिन नीश ची 2001 से परिखर्थी दे चन्नों याई पास्टि कोस्टिन पोल्ले आसावरितम रा एक पाहिम थेके कौमुन पे जावे तेको की की पास्टि कोस्टिन देखो एकनामी बोर ब्रिंग आउट दा सिगनिफिकेंस ऑफ दा तैटेल अब ब्राधर होड ब्राधर होड को विदातें नाम करोने गृत्तो संबर के लेखो तरपर कोषिन ऐंचे गईब दा सिग्निफिकन्स ओफ दा लाईन अन्नौाइंग आई अंडरीस्टैंड इन्घ अनधरस्तरं इन ब्राधर होड तरपर दे तिनवग औरे कोषिनद दहखो, बिंग आऊटी इजडा आइड़िया जडानु ओफ द पवर दो फाग्लिफउर्ण पउएम ब्रादर होड थर रास्ट कोस्टिन पाच्छ माख कोस्टिन को हतर दा अलेगोरिकाल और शिम्बोलीकल इंप्लिकसेन इं दपउएम ब्रादर होड छौल अमचेज एक कोस्टिन गुलोर एंसर देखी, की भवे आमरा ऐ एंसर गुलो लिख भो, फाइब माक्से जोन नो कातुरा लिखता हवे, फाइब माक्से जोनो तो मादेर हंडेड वर्स, फरिकाज अबसो अटा थाग भी जे हंडेड वर्सेल मुद्धे लिखता हवे चलो एंसर फर्स कोशी नासर देखी, राइट, sorry, bringing out the significance of the title of brotherhood एंसर चे, the word, brotherhood suggests that the poem is about brotherly relationship within a national or religious community sharing a common interest ब्रादार हुट सब्दोटी, पोडे मोने हाई जानो, कोवितारी एक, सुत्रे बाधा कोनो जातियोबा धोर्मियो संप्रोधार मुद्धे विराजमान सव भ्रातित्तो मुलक संपोर्को आम्रा brotherhood कोवितार थेके की बुस्तारी जे एक्टा जातियोबा कोनो जातियोबा धोर्मियो संप्रोधार मुद्धे विराजमान एक्टा भ्रात रिक्तो भोध तरवेर लाइन की बोल चे, but in the context of the poem, the title indicates the idea of the relationship that binds everything in the universe organically किन्तु यह कोवितार प्रिखिते शिर्णाम्टी महाविश्चे सु संवितो भाविक क्रियासिल स्वकोल उपादने मदे नहीतो संपोर्केर बंधन के मिले धरे The poet or the speaker acknowledges a superior power that controls our existence भक्ता अब कोवी आमदेर वस्तित्य नियंत्रनकरी एक उच्चो सोक्ति के सिकर करें Human being can neither explore the truth nor explain जतोचे तो ग्यानेर अभवे मानोस ए महाजागोतिक सोक्ति के आविश्कर किमबा ब्याखा करते परें Nor explain the cosmic force because of lack of knowledge ए ग्यानेर अभवे मानोस ए महाजागोतिक सोक्ति के आविश्कर किमबा ब्याखा करते परें They can only understand that their lives are bound by a cosmic force and are predestined Our life and existence is controlled and regulated by cosmic laws In this sense, the universe and humanity are intertwined and share a brotherhood ये वर्थे महाबिश्व ए बंग मानोबता एक सुत्रे गाथा एबंग एक सव भ्रादृत्तो मुलक्संपोर के बाधा The title focuses on the relationship between different entities that work organically So the title is appropriate A title ती महाबिश्व सुसम्मित भावे किरियासील सकल उपादने मुद्दे बिराजवान सव भरातृत्तो मुलक्संपोर के तुले धरे So the title is appropriate ताई title ती जथार तो ही चे तरपुरे दुई नमबर कोस्टी नाचे Give the significance of that line Unknowing I understand in Brotherhood Unknowing I understand a line तीर Significance by a line तीर दारा की बुझाचे by a line तीर वथाटी वर्थो की बुझाचन चलो अमरा answer देखी In the poem Brotherhood The speaker stands under the starry sky And perceives the vastness of the universe around him He realizes that human life is a finite lapse of time तीनी भुष्टे परें जे मानुव जिवोन, मानुशेर जिवोन काल प्रवा है एक खंडो समय मात्रो It is only a point one timeline It is समयर धारा प्रवा है एक टी बिन्दू मात्रो It is only a point of one timeline Its purpose and destination is determined by the stars एर उद्देश्चो ओ गंतो पो तारादेर दार निर्धारितो He realizes this intuitively He realizes this intuitively निजे थेके तीनी एटी उपलोब्दी करें Such is the limitation of his knowledge that he cannot explain it logically तर ज्यानेर सीमा बद्दोता एसोटे ही जे तीनी एई उपलोब्दी के बैका कोटे पारेंना By this, the point means that the truth lies outside the man's ability to reason एर दायको भी बजाते चेशें जे सत्तो मानसेर जुक्ति बुदेर अतीप We have little knowledge of the world around us and the cosmic forces that govern our life आमादेर चारपासेर जगोत एबंगो जिवन नियंत्रण करी महा जागोत एक सक्ती समपरके आमादेर ज्यान अत्तो नगोन्नों खुद्रो ज्यान चलो तरपारे तिन्नोबर कोस्तिन की चलो Bring out the central idea of the poem Brotherhood Brotherhood को भीताटीर मूल भावु ना की Central idea की चलो आमड़ा answer दो की की भाव एक कोस्तिने answer टा लिख भो Central idea बोलते तो अनो जोदी एक कोस्तिने The poem exposes the insignificance of human being in the vast universe as well as the relationship between world entities of the world working organically There is a cosmic force that binds everything in the universe Human existence is only the passing of a period of time मानो बुस्तित्त हलो समयर प्रभावे अतिवाहित एक खंडो समयकाल Human knowledge cannot explain the cosmic laws that govern human life and activities because human ability to region has its limitations जुक्तिवोदर सिमाबद्धोतर कारूने मानुसेर ज्यान तर जिवन और कर्मोंगते निंत्रन कारी महाजागुतिक नियुम के ब्याखा कोरते पारे ना Human existence is only the passing of a period of time Human knowledge cannot explain the cosmic laws that govern human life Human knowledge cannot explain the cosmic laws that govern human life and activities because human ability to region has its limitations एटा ब्याखा कोरते पारे ना कारून की तार ज्यान सिमाबद्धो has its limitations तार एक ज्याने लिमीटा चे वोले जुक्तिवोदर सिमाबद्धोतर कारूने Human knowledge एटाके explain कोरते पारे ना ब्याखा कोरते पारे ना बट वी आर वाल लिंक्ट टूगेदर इन हिस्टोरी किन्तो आमरा सकोले एक्टा इतिहां से संग जुक्तो एब्री लाइफ है जे परपोज बोच दा यूनिवर्स अन हुमानिटी आर इंटर्वेंड इंटर्ट्वेंड पतिरी जीवन एक्टी उद्देश स्वा आछे दे फ़ालो एर रिद्यम उनिवर्स अन हुमानिटी आर इंटर्वेंड एंटर्वेंड ए मोहविश से एबंग मानुवता एक सुत्रे बाधा आछे एबंग दे फ़ालोड एर रिद्यम तरह एक्टी निर्दिश्टो छंद मेने चले तरवे कुसिन दखो गीब दा फिलोजोविकाल इंप्लिकेशन अफ ओक्टवियो पाज पोएम ब्रादर्वोड ओक्टवियो पाज एर ब्रादर्वोड कोवितार दार्सुनिक तात पर्जो लेखो दगा एखने एंसर चे आमरा एखने एंसरे चाट्टा पॉइंट नेस ची फास्ट पनें चे इंट्रोड़क्शन ओक्टवियो पाज ब्रादर्वोड is a very short poem in simple language ओक्टवियो पाज एर ब्रादर्वोड एक्टि साहोज स्वरोल भासाई लेखा छोटो कोविता बट बहाइंड इस apparent simplicity lies a deep philosophical meaning किन्ट ये आपातो स्वरोलोता अर्भितोरे निहीतो आचे गोभीर दार्सोनिक और्तो Dedication to Claudius Ptolemy Claudius Ptolemyr Prati Sridhaanjoli The poem has been dedicated to Claudius Ptolemy कोभीतारी उस्वर को करा है चे Claudius Ptolemy के This dedication shows that the poem is about a search for rhythmic correspondence in the universe ए स्रोधन्जोली बोजाईज एकोविदाटी ए महाविशेर छंदो माई साजुज्यो के संधन करे। टॉलेमीर एलमाजेस्ट इज ए मैसेमेटिकाल ट्रेटाइज वान दा एपेरेंट मोशन अफ इस्टार्स एड प्लानेट्स इन ए जियोसेंट्रिक मोडेल। टॉलेमीर एलमाजेस्ट अलो भूकेंद्रियो जगोतिर तारा एबन ग्रोह देर आपातो गोती संपर्केतो गानीतिक तत्त। इस रेफारेंस टु टॉलेमी साजेस्ट ए पिक्चर वाप द यूनिवार्स इन वीच ए अन इंडिविज्वाल इस इन सिगनिफिकेंट। टॉलेमीर ए उल्लेक एमण एक महविश्यर चीतिर अपोस्थावन करे जेकने ब्यक्ति मानुस नगुन न वाकिन चीत कर। धुमान वाल्ड इज कंट्रोल भाई डिवाइन स्पिरीट। मानुब जगोत चारीत हई बा कंट्रोल हई एक्टा दोईबो सत्तर दारा। दोईबो सत्तर दारा। तो मान डिवाइन स्पिरीट मान एक्टा वलाउकिक सक्ति बाद दोईबो सत्ता इतनी। आर लाइफ, एक्टिविटी अद डेद आर प्रेदी स्टाइंट बाई श्टार्स। आमाजेर जीवन कार्जाबोली एक उमित्तु तारदर दारा पूर्व निर्धारीत। तरपरे टीनमोरे पोईंट्ट दआको, ब्रादारली रिलेसेंट्शिप। The title highlights the brotherly relationship between world entities functioning organically in the universe कोई जाटी सिरो नाम महाविश्य सुसम्वित हावे किरियासियल सकोल उपादनेर मोद देव्रिया जमान भरातरित्य मुलक संपर्क के तूले धरे वाल आर मैन सरी वाल आर गाइड़ बाइड़ डिवाइन विल वाल आर गाइड़ बाइड़ डिवाइन विल सबकी चुवि एक दोईबो सत्ता इच्छार दार नियंतरी तो दा ओपेनिंग लाइन, I am a man, little do I last, focuses on the temporal existential predicament of man पुथम में पुंकिति दी मान पुद शुरूर ते लाइने दाखो, आम याग जोन मानूस वाल पुद समाई आमार आइसकाल मानोबेर पार्थी बोस्ती ते संकोट के तूले धरे लाइफ अन इंडिविज्वाल इज नथिग बट ये फाइने लाप्स अफ ताइम ब्यक्ति मान से जीवन समयर सीमाई बाधाउं सो मात्रो ब्यक्ति मान से चारपा से पुरिवयक्तो महाविश्यो रात्रीर आकासर मतो बिफुलायोतन दे वाल्ड अब दा स्पीकर लाइग दा इस्टार्स दाट रिदिमकली मूव और साइन और राइट आवर डेस्टीनी तारारा जेमन चंदवद दभावे घोरे जलजल करे एबंग भाग्गोली पिले खे तावनी बक्तार जगोते हच्चे डाग और साड़ा देवर एक वहिखोतन रिजन फेल्स टू एक्स्पेरेन दीस जुक्ति वो देडिके ब्याखा कोरते बैर्त होई ब्याखा कोरते पारे ना बड़ा इस्मिकर रियालाइजेस इंटुटिवली थाट हीज और हार लाइफ इज प्रेडिस्टाइंड किन्तु बक्ता उपलोब्दी कोरते पारें जे तर जीवन पूर्वन इड़ारी तो बाई रिडिंग दा पाएम ए रिडर कैन रिक्रियेट दा वर्ड इन्स्टॉल्ड बाई दा पाएम एक जोन पाठोग कोविताई उपलोब्दी जगत के पुनराई सिष्टी कोरते पारें दा रिडर कैन डिकोड दा टुरूथ हीडेन इन दा रिदेमिक पॉएटिक लेंगविज अब दा पाएम एक जोन पाठोग कोविताई चंद बद्द काब्ब भासाईलुकानू सत्तेर वर्थोद्दार कोरते पारें जे कोवितार सत्तो टाके तूले धोर्थे पारें तरपरे आमडा लास्ट पाएंट देगो कानकुलोशन इंट्रोचन दिये सुरूगो छलाम दूटो पाएंट दिलाम एर पारे कानकुलोशन दिये सेस करे देगो चलो कानकुलोशन आमडा की लिपो दूटो दस दा पाएंट दिल्स विद दा फिलोशोफिकाल कोश्टिन रिगर्डिंग दा पर्पोज एंड देस्टिनेशन दा लाइफ इन दा भास्ट उनिवर्स एभावी कोविताटी एग विशाल महाविस्चे मानोप्स जिवोनेर उद्देस्टो गन्तोपो सम्पुर के दार्सोनिक पर्शनेर उपस्थापुन करे चलो आरेक्टे कोश्टिन आचे होटर दा एल्लेगोरिकाल एंड सिम्बोलिकाल इंप्लिकेशन पॉएम एर आगा माना की पूढलाम फिलोजोभिकाल इंप्लिकेशन पूढलाम ब्रादरोड कोविताटीर एवारामना पूढल पूढलो कोविताटीर एल्लेगोरिकाल अन्सिम्बोलिकेशन की चलो एंसर्ट थे की पाज is a great poet because he always search truth that was greater than man's ability to reason and for image that were beyond the grasp of mere words पाजेशन महान कोभी कारंदिनी सर्वदाई से सत्यर अनसंदन करेन जा मानुस जुक्तिदर अविचार कोड़ थे पारेना एवं तिनी एमन चित्रो कल पेर अवतरना करेन जा तुच्छो सब्दनी अनदभन करा जाएना He believes तिनी विश्चास करेन that solitude is the profoundest fact of human condition तिनी विश्चास करेन जे एकाखित्यो मानुसेर अवस्थर गोभिरो तमरू तरवा देकों, in the poem, the speaker is an everyman, a representative individual who links himself, herself with history and continuity of time एक विटारी ते बक्ता एक जुन सार्बोजुनेन ब्याक्ती, जिनी निजेके इतिहास समय एर निरोभिछनो तार साथे जुक्तो कर छेन The poet's position under the open starry sky is an image of our icon sequential existence उम्मुक्तो ताराखोची तो आकासेन नीचे कोभी रवस्थान आमादेर वस्तितेर सीमा बद्धो तर एक्टिचीत्र कल्पो अचार दाप्टो तर एक्टो तर एक्टो महाविस्था बिपुलायातान Human life is ephemeral but the universe is enormous मानसेर जिवन टाहच्चे खनस्था एक्टो महाविस्था बिपुलायातान Human life is ephemeral but the universe is enormous मनस्था जिवन हलो खनस्था एक्टो महाविस्था बिपुलायातान Thus the position of the speaker reminds him of man's temporal existential predicament the stars of the sky similarly suggest the destiny of mankind point एई भावे बक्तार अबोस्थान ब्याक्तिर समय उस्थितर पार्थिर संगोट के सुचित कले आकासे नक्खत्र गुली मानुवजाते नियोतिर संक्यतिक रूप In this perspective a man realized the importance of brotherhood एई प्रप्रिकित एए मानुवजाते नियोतिर संक्यतिक रूप Thus the sentence someone spells me out is allegorical एखाने जे sentence दे होचे someone spells me out एबाकोटी रूप कर से ब्यावरिता होचे The poet hopes that a reader can recreate the poem and reinvent the status of life on earth कोभी आसा करे छेंजे एगजन पाठोक नुतुन भावे कोभीतारी के पोडवे एबंग नुतुन करे पिथिवीर बुके जीवने रवस्तन के पुनर मुलाइन करवे The person who is called someone is allegorically a philosopher, a prophet or a decoder of fate एब्यक्ति जाके सामन बोले वभीता करा होचे आसले रूप करते एक जुन दार्शनिक, एक जुन भाविशत द्रुष्टा, ए नियोति वर्चो संधनी The poet suggests that human predicament is only a part of the rhythm of the universe कोई मतपुरकास करेशन जे मानसेर मनोकस्ट आसले जगो तिर छन्द रियक्टि अंग्सो